हमारी एन सी ई आर टी में एक प्रश्न भी है, क्या होगा अगर मैं इनके बीच की दूरी को बढ़ाता जाऊं? तो देखो स्रोत और स्लिट के बीच की दूरी को बढ़ाने से देखो क्या होता है। तो बच्चों मैंने पहली लेजर लाइट स्टार्ट करी और दूसरी लेजर लाइट। अब जब आप देखोगे तो देखिए वेव्स किस तरीके से मिल रही है, और मिलने के बाद कहीं ना कहीं यहाँ पे कुछ पैटर्न बनाएगी स्क्रीन पे। उसको देखने के लिए मैं इसकी स्क्रीन ऑन कर देता हूं, तो आप देखो, देखिए तो इस तरीके से जैसे पहले निकल रहा था वैसे प्रकाश निकल रहा है, बस हमने एक स्रोत का यूज करा है और उसने उसको दो अलग अलग सोर्स में कन्वर्ट कर दिया। सामने देखते हैं स्क्रीन पे क्या बन रहा है। प्यारे बच्चों नमस्कार, आपकी जुबिया फिर से आप सबका स्वागत करते हैं आपकी अपने इस चैनल Learn and Share पे। और हम बात करें क्लास twelfth physics के बारे में। चैप्टर चल रहा है हमारा चैप्टर नंबर टेंथ, तरंग प्रकाशिकी यानी Wave Optics, और बच्चों ये है उसका लेसन नंबर फाइव। और आज के इस वीडियो में हम हमारे इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो शायद हर एग्जाम के अंदर निन्यानवे परसेंट टाइम पूछा जाता है उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। और बच्चों वो टॉपिक है यंग का द्विस्लिट प्रयोग, शॉर्ट में इसको बोलते हैं वाई डी एस यानी यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट। ठीक है, तो बच्चों ये यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट जैसा मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में भी बताया था, ये पहला एविडेंस था जो कि बताता था कि लाइट जो है वो तरंग के रूप में गति करती है, ना कि एक स्ट्रेट लाइन में रे की तरफ। ठीक है, जैसा कि हमारा जो न्यूटन था उसने अपना कॉर्पस्कुलर का मॉडल दिया था, यानी अपनी किरण प्रकाशिकी का जो एक नियम दिया था या एक बुक लिखी थी उन्होंने कि जो प्रकाश है वो किसकी तरह चलता है, किरण की तरह चलता है, रे की तरफ चलता है, और वो छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर के बना हुआ है। वो थ्योरी कुछ चीजों को एक्सप्लेन नहीं कर पाए, उसमें सबसे बड़ी चीज थी यंग का द्विस्लिट प्रयोग। ठीक है, यंग ने दो स्लिट का उपयोग करके व्यतिकरण की घटना को समझाने की कोशिश करी। जैसे तरंगों में व्यतिकरण होता है वैसे हमारे प्रकाश में भी होता है। ठीक है, तो व्यतिकरण के इस एक्सपेरिमेंट को समझने के लिए अपन एक एक्सपेरिमेंट मतलब इस चीज को समझने के लिए हमारे यंग ने जो द्विस्लिट प्रयोग किया था उसी की आज अपन चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, चलिए देखिए, तो आज का हमारा गोल क्या है, आज का हमारा सेम एक ही लॉजिक है, वो है यंग के द्विस्लिट प्रयोग को समझना। अब बच्चों यंग का द्विस्लिट प्रयोग क्या था इसको समझने से पहले देखिए, जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, पहले तो इस पानी के अंदर ये आपने पहले भी देखा होगा थप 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 कर रहा है ये बंदा जो है, इसने दो बॉल्स लिए और उसको पानी में थप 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 कर रहा है। तो यहाँ पे आप देखिए कुछ भागों में आपको इस तरीके की वेव्स मिल रही हैं और कुछ भागों में आपका पूरी तरीके से इस तरीके से खाली वेव्स मिल रही हैं। तो हमने प्रीवियस क्लासेस में ऑलरेडी बात की थी कि इसको अपन कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बोलते हैं, यानी संपोषी व्यतिकरण बोलते हैं, और जहां हमें कुछ भी नहीं मिल रहा है उसे हम विनाशी व्यतिकरण बोलते हैं, यानी डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बोलते हैं। ठीक है, तो इस एक्सपेरिमेंट को आगे डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए या समझने से पहले हम समझते हैं कि हमारा जो रे ऑप्टिक्स है वो उसको समझा क्यों नहीं पाया। समझिएगा, मानिए हमारे पास बच्चों यहाँ पर हमारे पास दो स्लिट हैं। चलो इस डायग्राम को मैं पीछे ड्रॉ कर देता हूँ। देखिए मान लीजिए हमारे पास एक प्रकाश का स्रोत है बच्चों, और इस प्रकाश के स्रोत से प्रकाश निकल रहा है, है ना, येलो येलो कलर का बना देते हैं, येलो येलो डर्टी फेलो। तो येलो कलर का प्रकाश का स्रोत है और इसमें से प्रकाश को जिस तरीके से निकल रहा है, और इस प्रकाश को बच्चों हम किस में डालते हैं, इस प्रकाश को अपन एक लेंस पे डालते हैं। क्यों डालते हैं लेंस पे? क्योंकि लेंस क्या करेगा, इन प्रकाश को क्या कर देगा, एक सीधी समांतर प्रकाश किरणों में परिवर्तित कर देगा। ठीक है, तो हमने डाला प्रकाश और इसने क्या करा, इसको इस तरीके के समांतर प्रकाश किरणों में कन्वर्ट कर दिया। हमने क्या करा, इस प्रकाश के सामने दो स्लिटें लगा दी। ये हमारी बच्चों पहली स्लिट है और ये बच्चों हमारे पास दूसरी स्लिट है, और यहाँ पे हमने लगा रखी स्क्रीन। स्लिट का मतलब क्या होता है बच्चों, जैसे मान लो कि एक पेपर है और उस पेपर में मैंने दो पतले से होल कर दिए, बिल्कुल बहुत छोटे से होल कर दिए, और ये बच्चों हमारी क्या है, स्क्रीन। स्क्रीन मतलब पर्दा, पर्दा है, पर्दा पर्दा, हाँ ठीक है। तो पर्दा जो है हमारे पास, स्क्रीन है हमारे पास। तो अब क्या होना चाहिए था, हमारा जो न्यूटन भैया बोलते थे कि भाई जो प्रकाश है वो सीधी सरल रेखा में गति करता है, तो होना तो ये चाहिए था कि यहां से निकलने वाला प्रकाश सीधा जाए, और क्योंकि इतना सा होल है, बहुत छोटा सा होल है, तो इतने से पार्ट को एलिमिनेट कर दे, मतलब इतने से पार्ट में चमकीला चमकीला कुछ उत्पन्न कर दे, स्पॉट बना दे कोई। सेम चीज यहां पे भी होनी चाहिए थी। अगर प्रकाश सीधी सरल रेखा में गति करता तो यहां पर भी हमारे पास एक चमकीला सा स्पॉट मिल जाना चाहिए था, एक ब्राइट स्पॉट मिल जाना चाहिए था, बाकी सब जगह शेडो शेडो होनी चाहिए थी, यानी इसकी परछाई होनी चाहिए थी। लेकिन हमने क्या ऑब्जर्व किया, मतलब साइंटिस्टों ने क्या ऑब्जर्व किया कि यहां पर हमें ऐसा नहीं मिल रहा है, हमें तो यहां पर डार्क ब्राइट डार्क ब्राइट की फ्रिंजेस मिल रही है। मतलब पहले बीच में डार्क कलर, सॉरी बीच में हमारे पास ब्राइट फ्रिंज मिली, इस तरीके से चमकीली फ्रिंज मिली, चमकीली फ्रिंज के बाद बच्चों काली फ्रिंज मिली। अब काला तो काले में क्या ही दिखेगा, ठीक है, तो ये काली फ्रिंज दिखी, फिर वापस सफेद फ्रिंज दिखी, ठीक है, इस तरीके से काली सफेद फ्रिंजेस अपने को दिखने लग गई। ऐसा हमने हमने नहीं मतलब हमारे साइंटिस्टों ने ऑब्जर्व किया, ठीक है ना, ऐसे काली सफेद काली सफेद काली सफेद फ्रिंजेस अपने को मिलने लग गई। मतलब जो हमारे न्यूटन भैया के हिसाब से होना चाहिए था वो हो नहीं रहा है, गड़बड़ हो रहा है बहुत कुछ। गड़बड़ क्या हो रहा है कि मिलना तो चाहिए था हमें एक दो बस स्पॉट मिल जाने चाहिए थे, लेकिन स्पॉट मिलने के बजाय हमें तो काली सफेद काली सफेद काली सफेद फ्रिंजेस मिल रही है। तो ये क्या है, क्या गड़बड़ है, क्या झोल जाबा है? तो ये हमारा न्यूटन जो है वो समझा नहीं पाया, तो इसके लिए हमें हाइगेंस के तरंग सिद्धांत का उपयोग करना पड़ा। तो हाइगन भैया ने क्या बोला कि भाई यहां पर प्रकाश जो है ना वो तो तरंगों के रूप में चल रहा है, मतलब ऐसे चल रहा है, ठीक है ना, ऐसे चल रहा है प्रकाश तो। और जब प्रकाश ऐसे चलता है, तरंगों के रूप में चलता है, तो किन्हीं स्थानों पर ये जो तरंगे हैं जब श्रृंग श्रृंग में गिरता है या गर्त गर्त में गिरता है बच्चों, तो वहां पर एक कंस्ट्रक्टिव यानी संपोषी व्यतिकरण उत्पन्न हो जाता है। और जिन स्थानों पर हमारा श्रृंग गर्त में जाकर के गिर जाता है वहां पे हमारे पास विनाशी व्यतिकरण उत्पन्न हो जाता है। थोड़ा याद दिला दूं आपको संपोषी और विनाशी क्या था, क्योंकि हमारे यहाँ पे काम आएगा। तो बच्चों सबसे पहले अपन ने पढ़ा था कंस्ट्रक्टिव, इसको अपन बोलते हैं संपोषी। संपोषी व्यतिकरण अपन ने पढ़ा था। संपोषी व्यतिकरण की कंडीशन क्या हुआ करती थी कि जो हमारा पथांतर है यानी डेल एक्स या जो एक्स जो भी आप लेना चाहो वो क्या होना चाहिए, एन लेमडा। मतलब इसका मान क्या होगा, lambda, two lambda, three lambda, चार लेमडा या जीरो भी हो सकता है, इस तरीके से। और इसी तरीके से इसका कलांतर जो है वो कितना होना चाहिए, इसका कलांतर होना चाहिए बच्चों टू एन पाई, मतलब पाई के समगुणज, जैसे कि जीरो, दो पाई, चार पाई, छह पाई एंड सो ऑन। यानी मान लो अगर ये पहली वेव है और दूसरी वेव भी इसी के ऐसी है सेम, मतलब श्रृंग श्रृंग में गिर गया, अगर गर्त गर्त में गिर गया, तो हमें एक और बड़ी वेव मिलेगी ना, एक ज्यादा तीव्रता की वेव अपने को मिलेगी। इसी तरीके से बच्चों हमने डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस यानी विनाशी व्यतिकरण के बारे में पढ़ा था। तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस क्या था बच्चों, यानी विनाशी व्यतिकरण, विनाशी व्यतिकरण। तो जब श्रृंग गर्त में गिर जाएगा तो दोनों एक दूसरे के प्रभाव को खा जाएंगे, मतलब दोनों एक दूसरे के प्रभाव को निरस्त कर देंगे। तो उस केस में बच्चों डेल एक्स हमें मिला था two n plus one lambda by two, जिसको अपन लिखते हैं जीरो तो नहीं आएगा यहाँ पे, यहाँ पे हमारे पास आएगा लेमडा बटा दो, थ्री लेमडा बटा दो, फाइव लेमडा बटा दो, सेवन लेमडा बटा दो एंड सो ऑन। और पाई की टर्म्स में बोलूँ तो बच्चों इसके अंदर पाई की टर्म्स में वैल्यू आ रही है पाई, तीन पाई, पाँच पाई, सात पाई, पाँच है बच्चों, सात पाई एंड सो ऑन। इस तरीके से वैल्यू मिलती जाएगी। तो अगर ये कंडीशन आ जाए तो उस केस में विनाशी व्यतिकरण हो जाता है, क्योंकि हमारे काफी काम आएगा, इसलिए मैंने एक बार वापस आप लोगों के लिए लिख दिया है, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए, देखने के लिए यार एक्चुअली चल क्या कहानी रही है, एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट मैं आप लोगों को बता देता हूं, कंडक्ट करते हैं अपन यहाँ पे। तो यहाँ पर सब बच्चे देखेंगे स्क्रीन पे ही हमारे पास एक साइट है पी एच ई टी, इसके थ्रू हम एक्सपेरिमेंट कंडक्ट कर रहे हैं। देखो इसके अंदर हमारे यहाँ पर दो सोर्स लिए हैं, दो स्रोत लिए हैं, और ये पहला सोर्स है, ये दूसरा सोर्स है। क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था कि आज की डेट में आज की डेट में दो लेजर लाइट का यूज करके हम दो कोहेरेंट सोर्स यानी दो कला संबंधी स्रोत बना सकते हैं, इसलिए व्यतिकरण संभव है। लेकिन पुराने टाइम में जब एक्सपेरिमेंट हुआ था तब उन लोगों के पास ये सोर्स नहीं था, उनके पास तो बल्ब था। तो उन्होंने बल्ब जलाया और बल्ब के सामने क्या कर दिया, इस तरीके की दो स्लिट लगा दी। कैसे भाई, कागज लगा दिया, दो उस पे पिन से होल कर दिए, तो दो स्रोत बन गए। लेकिन हमारे पास यहाँ पे क्योंकि दो लेजर लाइट है तो हम लेजर लाइट से इस एक्सपेरिमेंट को कंडक्ट करते हैं। तो बच्चों मैंने पहली लेजर लाइट स्टार्ट करी और दूसरी लेजर लाइट। अब जब आप देखोगे तो देखिए वेव्स किस तरीके से मिल रही है, और मिलने के बाद कहीं ना कहीं यहाँ पे कुछ पैटर्न बनाएगी स्क्रीन पे। उसको देखने के लिए मैं इसकी स्क्रीन ऑन कर देता हूं, तो आप देखो कि किस तरीके से सामने पैटर्न बन रहे हैं। हमारे पास bright dark bright dark bright dark, यानी हमारे पास कुछ चमकीली फ्रिंजे, फिर काली फ्रिंजे, फिर चम, चमकीली फ्रिंजे, कुछ काली फ्रिंजे, इस तरीके की अलग अलग फ्रिंजेस भी मिल रही है। ठीक है, इसी को हम बोलते हैं इंटरफेरेंस ऑफ लाइट, यानी हमारे तरंगों का माने प्रकाश का व्यतिकरण। ठीक है, अब देखो बच्चों क्या होगा अगर मैं इन दोनों स्रोतों के बीच की दूरी को घटाया बढ़ा दूं। मैथमेटिकली भी प्रूफ करेंगे, अभी देख भी लेते हैं। तो मैंने यहां से इनके बीच का सेपरेशन डिस्टेंस बढ़ा दिया बच्चों। तो देखो अब अगर मैं सेपरेशन डिस्टेंस बढ़ाता हूं तो देखो क्या होता है। तो जैसे ही मैंने सेपरेशन डिस्टेंस बढ़ाया बच्चों, तो आप एक चीज नोटिस कीजिए कि फ्रिंज की जो चौड़ाई है, इसको फ्रिंज बोलते हैं बच्चों, फ्रिंज की चौड़ाई कम हो गई और पहले से ज्यादा फ्रिंजेस बन रही है। ठीक है, और अगर मैं सेपरेशन डिस्टेंस को कम कर दूं तो देखिए क्या होगा। जैसे मैं सेपरेशन डिस्टेंस को कम करूंगा अपने आप ही फ्रिंज की चौड़ाई बढ़ जाएगी और हमें पहले से कम फ्रिंजेस दिखाई देगी। तो हम दे, हमारे देखिए फ्रिंज की चौड़ाई बढ़ गई और इतनी बढ़ गई कि सिर्फ हमें एक ही फ्रिंज दिखाई दे रही है। तो हमें यहां से एक चीज समझ आई कि अगर हम इन स्रोतों के बीच की दूरी को बढ़ाते हैं तो फ्रिंज की चौड़ाई कम होती है, और स्रोतों की दूरी को बीच की दूरी को कम करते हैं तो उस केस में हमारे फ्रिंज की चौड़ाई जो है वो बढ़ने लग जाती है। ठीक है, यह मैथमेटिकली प्रूफ भी करेंगे। अब जो एक्सपेरिमेंट रियलिटी में डेमोन्स्ट्रेट हुआ था वो ये था। हमारे पास यहाँ पे देखो बच्चों स्लिट है, यहाँ पे तो एक ही स्लिट लगा रखी है हमने, यहाँ पे दो स्लिट लगा देते हैं। तो देखो यहाँ पे हमने दो स्लिट लगा दी है और स्लिट की विड्थ को मैं थोड़ा सा कम कर देता हूँ। चलिए, तो देखिए मैंने स्लिट की विड्थ को है कम कर दिया है, ठीक है, और ये हमारा एक वेव जनरेटर है, वेव उत्पन्न करेगा। तो यहाँ पे हमारे पास एक वेव है, जनरेटर से वेव जनरेट होगी और यहाँ एकदम समतल प्रकाश उत्पन्न करेगा जैसे ट्यूबलाइट। यहाँ हमने पहले जो लेंस लगा के किया था वैसे ही कुछ। और यहाँ पे हमारे पास दो स्लिट है, स्लिट को मैं और थोड़ा सा पतला कर देता हूँ। ठीक है, अब क्या होगा अगर मैं स्रोत को उत्पन्न कर दूं तो देखो इससे प्रकाश निकल रहा है, ब्लू लाइट इस बार हमने लिए। चलो इस लाइट का थोड़ा सा कलर चेंज कर देते हैं अपन, देखते हैं स्क्रीन लगा के क्या बनता है हमारे पास। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या होता है।
देखिए तो इस तरीके से जैसे पहले निकल रहा था वैसे ही प्रकाश निकल रहा है, बस ये हमने एक स्रोत का यूज करा है और उसने उसको दो अलग अलग सोर्स में कन्वर्ट कर दिया। सामने देखते हैं ग्राफ स्क्रीन पे क्या बन रहा है। देखिए स्क्रीन पे पहले जैसे पैटर्न बन रहे हैं, स्क्रीन पर पहले जैसे dark bright dark bright dark bright के पैटर्न बन रहे हैं। और ये जो प्रॉब्लम है ये इसके बीच की दूरी को घटाने बढ़ाने से उत्पन्न होती है। जैसे आप दूरी को बढ़ाओगे फ्रिंज उतनी ब्राइट बनती जाएगी। हमारी एन सी ई आर टी में एक प्रश्न भी है, क्या होगा अगर मैं इनके बीच की दूरी को बढ़ाता जाऊं? तो देखो स्रोत और स्लिट के बीच की दूरी को बढ़ाने से देखो क्या होता है। जैसे जैसे हम स्रोत और स्लिट के बीच की दूरी को बढ़ाते हैं हम उतनी ज्यादा ब्राइट फ्रिंजेस पैटर्न जो है हमें मिलने लग जाते हैं, जितनी ज्यादा ही दूर रहेगी। देखो और दूर कर दूं मैं, देखो फ्रिंज पैटर्न पहले से और ज्यादा ब्राइट बनेंगे। देखो पहले से ब्राइट बन रहे हैं। अगर मैं इसको इसके पास में रख दूं, स्रोत के पास में रख दूं स्लिट को, तो देखो क्या होगा, जो फ्रिंज पैटर्न बनेंगे वो बहुत लाइट बनेंगे, बहुत हल्के हल्के बनेंगे, ना के बराबर बनेंगे, दिखेंगे भी बड़ी मुश्किल से। ठीक है, स्क्रीन पे दिख जाए बहुत बड़ी बात है, बहुत ही लाइट दिख रहे हैं आपको तो क्या ही दिख रहे होंगे। ठीक है, तो मतलब स्रोत और स्लिट के बीच की दूरी को बढ़ाने पर जो इंटेंसिटी है यानी जो इनकी तीव्रता है वो भी बढ़ रही है, और स्रोत और स्लिट के बीच की दूरी को कम करने पर इनकी तीव्रता घट रही है। ये हम प्रूफ करेंगे। तो I hope बच्चों इतनी बात सबको क्लियर हो गई होगी। चलिए वापस चलते हैं अपनी पी पी टी पे। तो हमने यहां तक तो समझ लिया, अब इस एक्सपेरिमेंट को डेमोन्स्ट्रेट भी करके देख लिया कि कहाँ क्या नहीं है। हमारे पास एक स्रोत है, दो स्लिट है, हमारे पास होना क्या चाहिए था, हमें यहाँ पे दो ब्राइट कलर्स मिलने चाहिए थे या दो ब्राइट स्पॉट्स मिलने चाहिए थे, लेकिन ऐसा मिल नहीं रहा है। हमें तो यहाँ पे काली सफेद काली सफेद काली सफेद इस तरीके से फ्रिंजेस मिल रही है। इनको अपन फ्रिंज बोलते हैं। इनको क्या बोलते हैं बच्चों? फ्रिंज। ठीक है, ये फ्रिंजेस होती है, काली सफेद काली सफेद, मतलब इसको डार्क और ब्राइट फ्रिंज बोलते हैं। ठीक है, चमकीली काली सफेद, चमकीली और काली फ्रिंजेस। अब बच्चों अपन क्या करने वाले, इसका एक छोटा सा सेटअप बनाएंगे, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड सेटअप नहीं बनाने वाले अपन। तो देखो ये हमारे पास स्रोत हो गया, स्रोत को नाम दिया अपन ने एस, सामने लगाई बच्चों दो स्लिट्स, तो ये पहली स्लिट और ये दूसरी स्लिट। ठीक है, इसको नाम दे दिया अपन ने स्रोत नंबर एक, इसको बोल दिया अपन ने एस वन, इसको दे दिया स्रोत नंबर दो, और इन दोनों के बीच की दूरी को बच्चों बोल दिया अपन ने डी। बच्चों इन दोनों स्रोतों के बीच की जो दूरी होती है वो बहुत कम रखी जाती है, करीब एक मिलीमीटर। अच्छा, इंटरफेरेंस ऑफ लाइट जो है, यानी हमारे जो प्रकाश का व्यतिकरण इस केस में हो रहा है वो तभी होगा जब स्रोत का जो आकार है, जो होल है वो बहुत छोटा हो। यहाँ पे जो स्रोत का मतलब ये जो हमारे पास स्लिट की जो चौड़ाई है, स्लिट की चौड़ाई जो है वो लगभग लाइट की वेवलेंथ के आसपास होनी चाहिए।
लाइट जो अपन यहाँ पे यूज करते हैं वो चार हजार एंगस्ट्रॉम से आठ हजार एंगस्ट्रॉम होती है। मीटर में कन्वर्ट करोगे तो आ जाएगा चार गुणा दस की घात माइनस का सात से आठ गुणा दस की घात माइनस का सात मीटर। यानी इस होल की जो चौड़ाई है वो लगभग दस की घात माइनस का सात मीटर, मतलब बहुत छोटा होल है। इसलिए डे टू डे लाइफ में अपन जब सीधा टॉर्च डालते हैं तो हमें एक स्पॉट दिखता है, लेकिन अगर इसकी फ्रिंज मतलब जो विड्थ बहुत छोटी हो जाए तो फिर हमें काली सफेद काली सफेद फ्रिंजेस दिखेगी। खुद भी घर पे एक्सपेरिमेंट डेमोन्स्ट्रेट कर सकते हो, बस थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। आपको क्या करना है, आपको लेना है कांच की एक पट्टी, है ना, ग्लास, ट्रांसपेरेंट ग्लास जो होता है पतला सा, ठीक है, पुरानी फोटो वोटोज में निकलता है ना ऊपर से, वो वाला आप ले लें। उसके ऊपर क्या करना है, आपको धूप बत्ती जो होती है, ठीक है, वो धूप बत्ती आपको लेनी है, या फिर मोमबत्ती से अगर आप करना चाहो, मोमबत्ती के पास में गलती से मत ले जाना, फूट जाएगा ग्लास, गर्म होते टूट जाता है वो। तो जैसे ही आप उसको धूप बत्ती के पास लेके जाओगे, काली काली धूप बत्ती उसके ऊपर जमना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है ना, लैम्प ब्लैक उसके ऊपर जमना स्टार्ट हो जाएगा। फिर आपको क्या करना है, उसके ऊपर माचिस की तिली से दो इस तरीके की लकीरें खींचनी, बिल्कुल पास पास, बहुत पास पास, और जितनी पतली खींच सकते हो उतनी पतली आपको खींचनी है। फिर उसको रखना है, स्रोत बहुत दूर रखना है। अच्छा, इसमें जो हमारा हमारी जो स्क्रीन है वो बहुत दूर है, जो हमारी स्क्रीन होगी, हमारे पास जो पर्दा होगा वो काफी दूर होगा, तो हम यहाँ पे पर्दे को बहुत दूर रखने वाले हैं। इसके इसके बीच की दूरी को अपन बोल देते हैं बड़ा वाला डी, है ना, और जो बड़ा वाला डी है वो छोटे वाले डी से काफी ज्यादा बड़ा है, ठीक है ना। मतलब मान लो अगर एक मिलीमीटर है तो एक मीटर के डिस्टेंस पर रखा, मतलब इससे हजार गुना बड़ा, ठीक है। तो स्क्रीन बहुत दूर रखेंगे। अब उस जो आपने बनाया है कांच और उसके ऊपर लैम्प ब्लैक चिपकाया है, कैसे चिपकाया है, वही ऊपर से धूपबत्ती लगा दी, दो माचिस की रीलियों से डंडियां खींच दी। अब उसके ऊपर बच्चों लेजर लाइट डाली, जैसे लेजर लाइट डालोगे सामने देखेंगे पैटर्न्स तरीके से, डार्क ब्राइट डार्क ब्राइट, ठीक है। फिर मम्मा को दिखाना, मम्मा बोलेगी क्या करता रहता है सारे दिन है। तो I hope सबको ये बात समझ आई होगी कि कैसे करना है। तो बच्चों अपने को क्या करना है, यहाँ पे अपन को देखना है क्या होगा अगर मैं बीच की इनसे निकलने वाली दो प्रकाश किरणों के बारे में बात करता हूं। अगर इससे कोई एक प्रकाश किरण निकल रही है और इससे एक प्रकाश किरण निकल रही है, दो स्रोत हो गए। तो ये जो प्रकाश किरण जब किसी बिंदु पर मिलेगी, कहां पर, बिल्कुल बीच में, बिल्कुल इधर, तो यहाँ पे अपने को मिलेगी एक ब्राइट फ्रिंज, यानी एक चमकीली फ्रिंज मिलेगी, ठीक है। क्योंकि क्यों? क्योंकि दोनों के बीच में कोई कलांतर है ही नहीं, ना ही दोनों के बीच में कोई पथांतर है। मैं तो मैथमेटिकली भी प्रूफ कर सकता हूँ कि लाइन इस लाइन की इक्वल है। तो यहां से अगर प्रकाश किरणें मिल रही है, निकल रही है, तो दोनों समान दूरी तय करेगी, समान समय में तय करेगी, तो दोनों के बीच में कलांतर जीरो, दोनों के बीच में पथांतर जीरो। और पीछे कंडीशन पड़ी थी, और अगर कलांतर और पथांतर जीरो जीरो हो जाए तो वहां पर हमेशा एक संपोषी व्यतिकरण होता है, एक ब्राइट फ्रिंज मिलती है। संपोषी व्यतिकरण का मतलब ये है ब्राइट फ्रिंज, ठीक है, उसको मैक्सिमम बोलते हैं अपन। तो बच्चों यहां पर हमें मिलेगी एक केंद्रीय चमकीली फ्रिंज, ठीक है ना, केंद्रीय चमकीली फ्रिंज हमें यहाँ पे मिलने वाली है, यानी सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज। ठीक है बच्चों, तो आगे बढ़ते हैं। अब अपन किसी भी एक अन्य फ्रिंज के बारे में बात करते हैं जिसकी केंद्र से दूरी बच्चों कितनी है हमारे पास, वाई एन। समझेंगे। मान लो इससे प्रकाश निकला, यहाँ पे गया, यहां से भी एक प्रकाश निकला, यहां गया। तो बच्चों एक चीज नोटिस करो यार, अच्छा एक चीज और मैं बना देता हूं, वो ये है, इससे जो निकल रही डॉटेड लाइन, मैं बोल रहा हूँ एनथ फ्रिंज, ये क्या बच्चों हमारे पास एनथ फ्रिंज, दसवीं, पांचवी, छठी, आठवीं, नौवीं, दसवीं, पंद्रहवीं, सोलहवीं, जो भी आप बोलना चाहो, इसकी केंद्र से जो दूरी है उसको बच्चों अपन ने बोल दिया वाई एन, और मुझे वाई एन ही पता करना है। मेरा मेन मोटिव क्या है, ये वाई एन पता करना। मैं वाई एन पता कर लूंगा, मेरा काम हो जाएगा। तो मुझे क्या पता करना है यहाँ पे बच्चों, वाई एन। अब ध्यान से सुनो, अब अगर मैं मान लो इसको नाम दे देता हूं, कुछ ए नाम दे देता हूं, चलो इस बिंदु को, तो बच्चों एस वन ए जो है उसके कंपैरिजन में एस टू ए तो ज्यादा है, क्योंकि दूसरे वाले प्रकाश को ज्यादा दूरी तय करनी पड़ेगी पहले के कंपैरिजन में, मतलब इनके बीच में कुछ ना कुछ पथांतर होगा, कुछ कलांतर भी होगा। जब दो तरंगों के बीच में कलांतर या पथांतर आ जाता है तो व्यतिकरण होता है, और व्यतिकरण की वजह से या तो संपोषी होता है या तो फिर विनाशी व्यतिकरण होता है। तो दोनों के बीच में कुछ ना कुछ डिफरेंस है। देखो ये एस वन ए है, ये एस टू ए, मुझे नहीं पता तो मैं कितना है वो मुझे नहीं पता। मैं क्या काम करता हूं, मैं एस वन से इस लाइन के ऊपर एक परपेंडिकुलर ड्रॉप डालता हूं, यहां कहीं जाके गिरा, इसको बी बिंदु मार्क कर देते हैं। तो बच्चों ये एस टू बी है, इसको बोल देते हैं बच्चों एक्स, एक्स से हमारे पास पथांतर। इसके कंपैरिजन में फर्स्ट वाली रे के कंपैरिजन में नीचे वाली रे ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल करा, X distance, extra distance travel करा। अच्छा बच्चों हम तो बोल रहे हैं फ्रिंज पैटर्न बहुत बड़ा है, लेकिन रियलिटी में फ्रिंज पैटर्न बड़ा नहीं बनता, फ्रिंज पैटर्न तो बहुत छोटा सा बनता है। तो यहां पर ये क्योंकि प्रकाश किरणें ये तो बहुत पास पास, एक मिलीमीटर तो बहुत ही छोटा सा होता है, तो इसमें से निकलने वाली प्रकाश किरणें, इससे निकलने वाली प्रकाश किरणें हमें लगभग एक दूसरे के समांतर दिखेगी। समझना या डाइजेस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि दिख तो नहीं रही है, पर ये तो डायग्राम बड़ा बनाया हमने। अगर कोई दूर से देखेगा, मैं कह रहा हूँ बहुत क्लोज है, बहुत पास में है स्रोत, देखो ये स्रोत बहुत पास में हो, बिल्कुल क्लोज हो, इससे प्रकाश किरण निकली, इससे प्रकाश किरण निकली, अगर दूर से कोई इसको देखेगा तो उसको ऑलमोस्ट कैसे देखेगी, लिखेगी यार दोनों लाइन तो ऑलमोस्ट पैरेलल पैरेलल है, ये तो मैंने फिर भी और और इतनी क्लोज नहीं बना पाया मैं, तो तो बहुत पास होती हैं। दूर से जब इन दोनों प्रकाश किरणों को देखोगे एस वन ए और एस टू ए को, तो हमें लगभग कैसी दिखेगी, वो लगभग दिखेगी हमको दो समांतर प्रकाश की किरणें। ठीक है, ये चीज आपको डाइजेस्ट करनी पड़ेगी कि ये दोनों एक दूसरे के समांतर लगभग। तो बच्चों जो S two B S two A है उसने एस वन ए के कंपैरिजन में एक्स डिस्टेंस ज्यादा ट्रेवल करा है। हम ऐसा बोल सकते हैं कि S two A minus S one A लगभग किसके बराबर है, एक्स के, और ये हमारा क्या है बच्चों, पथांतर। यही डिसाइड करेगा कि वो संपोषी व्यतिकरण है या विनाशी। चलिए अब हमारा मेन लॉ, जो मेन हमारा इशू है वो है वायर निकालना, वो निकालते हैं। तो बच्चों हम इस त्रिभुज के बारे में बात करते हैं, थोड़ा समझना अच्छे से। हम बोल रहे हैं कि ये वाला जो कोण है, ये वाला कोण, इस वाले कोण को बच्चों अपन क्या बोल रहे हैं, मतलब ये केंद्र से कितना डिविएट हो रही है, अपनी पाथ से कितनी विचलित हो रही है, तो ये थीटा कोण विचलित हो रही है, मतलब ये कोण थीटा है। तो बच्चों थोड़ा इसको डार्क कर देता हूं मैं, ये कोण है थीटा, देखना। अब बच्चों अगर ये कोण थीटा है और मैंने बोला ये लाइन इस लाइन के लगभग पैरेलल है, तो बच्चों ये कोण कितना हो जाएगा, देखेंगे। ये वाला जो कोण है, थोड़ा कलर चेंज कर लेता हूं, ये वाला कोण ये भी कितना हो जाएगा बच्चों, थीटा, क्योंकि मैंने बोला ये तीनों रेखाएं लगभग एक दूसरे के बराबर पैरेलल हैं, समांतर हैं, ये दो सफेद और एक हरे कलर की। तो बच्चों अगर ये कोण थीटा है तो ये भी कोण कितना हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। मैं थोड़ा डायग्राम को वापस रीड्रॉ करता हूं यहाँ पे। ये वाली ये रही, ये रही हमारे पास थीटा कोण बनाने वाली सी बिंदु से, फिर डी बाई टू नीचे लिया है ना, ये वाला डी बाई टू हो गया ना, ये आधा कितना हो गया हमारे पास, डी बटा दो, ठीक है ना, ऊपर वाला भी डी बटा दो। यहां से हमने प्रकाश डाला, ये एक और, ये कोण बच्चों कितना हो गया, थीटा। हमने इससे इसके ऊपर लंबा डाला, ठीक है, एस वन से डाला अपन ने, तो इसको एस वन से बना देते हैं, इसको थोड़ा रब करते हैं। ये प्रकाश किरण और थोड़ी ऊपर से स्टार्ट हो रही है, ये हमारा बी है। ये वाला जो है बच्चों कहाँ पे गिरा जाके बी पे। बच्चों ये पूरी दूरी कितनी है हमारे पास, डी, ये हमारे पास नब्बे डिग्री है, ये हमारे पास थीटा। अब समझना, क्योंकि ये तो क्षितिज है और ये ऊर्ध्वाधर है, तो बच्चों ये कोण कितना होगा, ये वाला कोण, ये वाला होगा नब्बे माइनस थीटा। तो ये थीटा है तो बच्चों ये कितना हो जाएगा, नब्बे माइनस थीटा। अब जरा त्रिभुज त्रिभुज को नोटिस कीजिए, मैं इसको थोड़ा करेक्शन कर लेता हूँ। एस वन था हमारा, S one B S two जो है इसको थोड़ा सा नोटिस कीजिए। S one B S two को मैं एक बार और ड्रॉ करूंगा नीचे इसको, ताकि साफ दिखे, इसको थोड़ा आप लोगों को साफ दिख जाए। ये बी है, ये एस वन है, ये एस टू है। तो अगर ये कोण बच्चों नब्बे माइनस थीटा है तो ये कोण ऑटोमेटिकली कितना हो जाएगा, थीटा। मतलब हमें समझ आया कि ये वाला जो कोण है, ये वाला, ये कोण कितना है, थीटा है।
सब मुझे पता हॉचपॉच काफी ज्यादा चीजें हो रही हैं, इसलिए मैंने उसको बना दिया, ठीक है। और बच्चों ये दूरी कितनी है, डी। मुझे तो पथांतर निकालना है, ठीक है। एक काम करते हैं, इसको ऊपर बना लेते हैं, है ना, जगह है हमारे पास, थोड़ा ये गंदा हो रहा है, ठीक है। ये हमारा बी बिंदु है, ये एस टू है, ये एस वन है, ये डी है, ये नब्बे डिग्री है, ठीक है। ये थीटा कोण हमने बता ही दिया। तो बच्चों हमें निकालना है एक्स का मान। तो देखो थीटा के सामने वाला होता है लंब और नब्बे के सामने वाला होता है कर्ण, लाल कक्का लाल कक्का, साइन थीटा। तो साइन थीटा से हमें कितना मिला, साइन थीटा बराबर हमें मिला एक्स बटा डी। ये हमारा समीकरण नंबर एक, ठीक है। होप सबको इतनी बात क्लियर हुई होगी। अब बच्चों एक और त्रिभुज अपन लेने वाले हैं, वो त्रिभुज लेंगे अपन, थोड़ा हाईलाइट कर देता हूं मैं इस त्रिभुज को ब्लू कलर से, ये वाला लेंगे अपन, ठीक है ना, ये वाला, यानी हमारा त्रिभुज जो है हमारे पास कौन सा, इसको ओ नाम दे देते हैं, ओ ए सी। ओ ए सी में भी त्रिभुज वही थीटा ही बन रहा है, तो ओ ए सी को पीछे लेके बता देता हूं मैं आपको। इसको दिया ओ, इसको ए और इसको सी, ये थीटा है बच्चों, ये हमारे पास वाई एन है, और इस नीचे वाले को क्या बोला अपन ने, डी। थीटा के सामने वाला लंब और नीचे वाला आधार, तो आधार और लंब में रिलेशन कौन देता है बच्चों, टेन थीटा। टेन थीटा किसके बराबर हो गया, लंब बटा आधार, सिंपल, ठीक है। मुझे तो वाई एन से मतलब है। अब बच्चों एक चीज सुनो, सुनो अच्छे से, साइन थीटा किसके बराबर आ रहा है, एक्स बटा डी के। अब एक्स एक्चुअली क्या है, एक्स से पथांतर। अब पथांतर जो है या तो एन लैम्डा होगा अगर समपोषी है तो, और विनाशी है तो two n plus one lambda by two होगा, मतलब जो भी लैम्डा की टर्म्स में होगा। हम पीछे बात ऑलरेडी करके आ चुके हैं कि लैम्डा की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही है, कहां लिखा हमने, ये रही, कि लैम्डा की वैल्यू करीब कितनी आ रही है, दस की घात माइनस का सात मीटर के आसपास, ये रही। और डी क्या है, इन दोनों के बीच की दूरी, जो मैंने आपको बोला लगभग एक मिलीमीटर होती है, क्वेश्चन में भी इतनी मिलेगी, दस की घात माइनस का तीन मीटर। तो बच्चों जब मैं लैम्डा अपॉन डी का अनुपात निकालूंगा तो यार ये तो बहुत छोटा आएगा ना, यानी दस की घात माइनस का चार, यानी अनुपात बहुत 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 छोटा है, क्योंकि डी लगभग एक मिलीमीटर है और हमारा लैम्डा जो है वो दस की घात माइनस का सात है, अनुपात निकाला दस की घात माइनस का चार आया। मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं, इन सबको रब कर रहा हूं, एग्जाम में नहीं करने सब, इसे समझने के लिए ऐसा हम बोल सकते हैं। समीकरण एक को वापस लेते हैं, समीकरण एक क्या था, साइन थीटा बराबर एक्स बटा डी, क्योंकि एक्स जो है वो डी के कंपैरिजन में बहुत छोटा है, बहुत छोटू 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 सा है, है ना। तो इस केस में अपन ऐसा बोल सकते हैं कि साइन थीटा का लगभग मान किसके बराबर हो जाएगा, थीटा के, क्योंकि थीटा भी बहुत छोटा हो जाएगा, वो किसके बराबर हो गया, एक्स डी के। इसको डालेंगे समीकरण नंबर तीन, इसको दो बोल देते हैं।
इसी तरीके से वाई एन जो है वो भी डी के कंपैरिजन में काफी छोटा है, जो कि मैंने आपको बोला डी बहुत बड़ा होता है, लगभग एक मीटर या दो मीटर के डिस्टेंस पर रखते हैं। तो अगेन टेन थीटा का भी लगभग मान किसके बराबर हो जाएगा बच्चों, थीटा के, और वो किसके बराबर हो गया, वाई एन अपॉन डी के। ये समीकरण नंबर चार। समीकरण नंबर तीन में भी थीटा, समीकरण नंबर चार में भी थीटा, कर दो दोनों की तुलना। तो समीकरण तीन व चार की तुलना करने पर जो हमने दोनों की तुलना करी तो पाया कि x upon D किसके इक्वल है, y N upon D के। तो बच्चों y n जो मुझे निकालना था, nth fringe की केंद्र से दूरी कितनी आई, x d upon D. ये आ गया हमारे पास, ये हमारे पास एक जनरल फॉर्मूला आ चुका है। I hope सबको बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाता है nth fringe की केंद्र से दूरी, डेरिवेशन यहीं पे कंप्लीट करना है, बट आगे और भी चीजें हैं। क्या होगा जब मैं संपोषी व्यतिकरण के बारे में बात करता हूं, मुझे कब पता पड़ेगा कि ब्राइट फ्रिंज मिल रही है? मैं बोलूं तीसरी ब्राइट फ्रिंज केंद्र से दूरी, पता नहीं यार, हमने तो ये फॉर्मूला पढ़ा था, एक्स तो हमें पता ही नहीं इसमें। तो हम बात करने वाले हैं संपोषी व्यतिकरण के बारे में, ठीक है ना। हम किसके बारे में बात करने वाले बच्चों, संपोषी व्यतिकरण। ये यंग्स के डबल स्लिट प्रयोग में, या हम बोल सकते हैं ब्राइट फ्रिंज के बारे में बात करेंगे अपन, चमकीली फ्रिंज, चमकीली फ्रिंज। तो बच्चों चमकीले फ्रिंज या ब्राइट फ्रिंज के लिए, या इसको मैक्सिमम भी बोलते हैं, ठीक है, उसके लिए हम जानते हैं कि एक्स किसके इक्वल है, एन लैम्डा के। तो हमारा वाई एन कितना हो जाएगा, देखिए पीछे एक्स की जगह कितना आ जाएगा बच्चों, n lambda d by d। ये हमारे संपोषी व्यतिकरण के लिए या ब्राइट फ्रिंज की एक फॉर्मूला हमारे पास आ गया है। अगर मैं n is equal to zero रखूंगा तो y zero के लिए कितनी आ जाएगी, y zero के लिए आ जाएगी जीरो। ये हमें क्या मिला, केंद्रीय मैक्सिमा, केंद्रीय चमकीली फ्रिंज, इसको बोलते हैं अपन केंद्रीय उच्चिष्ट, मैक्सिमा को बोलते हैं उच्चिष्ट। देखो केंद्रीय उच्चिष्ट बोलो, देखो तीन चीजें, उच्चिष्ट बोलो, चमकीली बोलो, या फिर आपका संपोषी बोलो, तीनों का मतलब सेम ही है, ठीक है। आप इसको चमकीली भी बोल सकते हो, चमकीली फ्रिंज, ठीक है बच्चों, पहली सेंटर वाली मिल गई केंद्रीय। N is equals to one रखोगे, वाई वन बच्चों कितना आएगा, लैम्डा डी बाय डी। ये हमें पहली फर्स्ट उच्चिष्ट मिल रहा है या पहली चमकीली फ्रिंज मिल रही है। ऐसे में n is equals to two रखूंगा तो वाई टू कितना आ जाएगा, two lambda d by d. ऐसे आप किसी का भी निकाल सकते हो। ये सेकंड उच्चिष्ट है या सेकंड मैक्सिमा है। उच्चिष्ट को इंग्लिश में बोलते हैं मैक्सिमा, इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, मैक्सिमा, तो ये मैक्सिमा। ठीक है बच्चों, ओके। अब बात करते हैं बच्चों विनाशी व्यतिकरण के बारे में, यानी डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। ठीक है, या इसे हम बोल सकते हैं आ, काली फ्रिंजें, या इसे हम निम, निम्निष्ट बोल सकते हैं, जैसे उसको उच्चिष्ट बोलते हैं, इसको निम्निष्ट यानी मिनिमा बोलते हैं। ठीक है ना, इसको मिनिमा भी बोलते हैं। आप जैसा लिखना चाहो लिख सकते हो। अब बच्चों इसकी कंडीशन क्या हुआ करती थी, इसकी कंडीशन होती थी x is equals to two n minus two n plus one lambda by two, जहाँ पे वही n की value zero one two three four कितनी भी हो सकती है। तुम्हारा वाई एन बच्चों कितना आ गया, two n plus one lambda by two, और वही same d by d. Solve करें, लिखेंगे अपन two n plus one lambda d by two d. I hope इतनी बात सबको क्लियर हो गई होगी। तो ये हमें मिल गया। अब वही पहला उच्चिष्ट दूसरा उच्चिष्ट जैसा निकाला था, अब वैसे ही पहला निम्निष्ट दूसरा निम्निष्ट निकाल लेते हैं। चलिए तो बेटा अगर मैं n की वैल्यू वन रख दूं, चलो n की वैल्यू जीरो से स्टार्ट करते हैं। तो देखो यहाँ पे केंद्रीय मैक्सिमा, केंद्रीय मिनिमा तो मिलता नहीं है, तो अपन यहाँ पे इसको वाई वन ही बोलेंगे। वाई वन बच्चों में कितना मिला, यहाँ पे रख दीजिए, यहाँ पे मैं n की वैल्यू जीरो रखते मिला lambda d upon two d, तो अपन क्या लिखेंगे, lambda d upon two d. ये हमारा फर्स्ट मिनिमा है, मिनिमा, इसको अपन बोलते हैं निम्निष्ट या काली फ्रिंज। ठीक है, ऐसे ही मैं अगर n is equal to one रखूंगा तो मुझे मिलेगा three lambda d upon two d, ये हमारा सेकेंड मिनिमा है। ऐसे n is equal to two रखूंगा मुझे तीसरी मिल जाएगी पांच लैम्डा डी अपॉन डी, सारे ऑड नंबर।
ठीक है, ऐसे करते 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 मुझे मिल जाएगी। तो इस तरीके से अपन ने क्या समझा, एक चीज नोटिस करना अच्छे से, साइड में बताते हैं हम आपको। यार जब मैं बात कर रहा था ब्राइट फ्रिंजेस के बारे में, चमकीली फ्रिंजों के बारे में, तो मैं वैल्यूज क्या मिल रही थी, zero lambda d by d, two lambda d by d, three lambda d by d and so on. और जब मैं काली फ्रिंजों के बारे में बात कर रहा था तो बच्चों काली फ्रिंज में मिल रहा था two lambda d by two d, three lambda d by two d, five lambda d by two d and so on. तो ध्यान से नोटिस करो ना, ये जीरो है। अभी देखो सिंप्लिसिटी के लिए मैं आपको बताता हूं, मान लो लैम्डा डी अपॉन डी क्या है हमारे पास, मान लो एक है, मान लिया, माना है, अभी करना नहीं एग्जाम में, not for exam, exam में मत करें ना, लिख दिया वहां पे एग्जाम में तो एग्जामिनर सर बनना जाएगा उसका, ठीक है। तो ये जीरो आया बच्चों, ये एक आया, ये दो आया, ये तीन आया, इनसे आ रहे नंबर। अगर मैं इसको मान लूँ तो ये आ रहा है एक बटा दो, तीन बटा दो, पाँच बटा दो। देखो जीरो और एक के बीच में एक बटा दो आता है, मतलब दो चमकीली फ्रिंजों के बीच में एक काली फ्रिंज बन रही है। जरा उस एक्सपेरिमेंट में वापस आते हैं, इसमें देखना दो चमकीली फ्रिंजों के बीच में काली फ्रिंज बन रही है ना, देखो ये देखो, ये पहली चमकीली, ये दूसरी चमकीली, इसके बीच में क्या बन रही है, काली फ्रिंज बन रही है। तो बच्चों तो दो चमकीली फ्रिंजों के बीच में काली फ्रिंज बन रही है, ये हमें बात समझ आ रही है। तो अगर मैं दो चमकीली फ्रिंजों के बीच की दूरी को माइनस कर दूंगा, अगर मैं दो चमकीली फ्रिंजों के बीच की दूरी को माइनस कर दूंगा तो मुझे काली फ्रिंज की चौड़ाई मिल जाएगी। तो मेरा जो नेक्स्ट टॉपिक इसमें होने वाला है बच्चों, वो वही होने वाला है जो आप सोच रहे हो, वो है फ्रिंज की चौड़ाई। फ्रिंज की चौड़ाई, इसको अपन बोलते हैं फ्रिंज विड्थ, फ्रिंज विड्थ। तो बच्चों अगर मैं दो चमकीली फ्रिंजों के बीच की दूरी को माइनस करूंगा तो मुझे काली फ्रिंज की चौड़ाई मिलेगी, क्योंकि दो चमकीली फ्रिंजों के बीच में एक काली फ्रिंज मिल रही है। समझिए, जैसे मान लो, क्योंकि कलर मैं अलग अलग नहीं ले पा रहा हूँ तो मैं आपको मान लेता हूँ, ये मान लो चमकीली फ्रिंज है, चमकीली की बात है, चमकीली हो गई, फिर काली फ्रिंज आएगी, काली तो दिखेगी नहीं तो मैं काली को किसी और से बना देता हूँ ना, इससे भी इससे बना देता हूँ, ये काली को बता रही है, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली दिखेगा नहीं। फिर एक चमकीली आ गई। तो बच्चों ये वाली जो पोजीशन है ना, ये वाली, ये जीरो आ गई। जीरो के बाद हमारे पास क्या आता है, चलो मान लो इसको अपन ने बोल दिया एक, एक के बाद ये आ गया मान लो दो, तो बीच में जो एक और दो के बीच में दिख रही है या जीरो और एक के बीच में जो दिख रही है वो एक काली फ्रिंज है। यहाँ पे भी एक चमकीली फ्रिंज है, यहाँ पे भी एक चमकीली फ्रिंज है। तो दो चमकीले फ्रिंजों के बीच की दूरी को माइनस करने पर एक काली फ्रिंज की चौड़ाई मिलेगी। यानी हम बोल सकते हैं दो क्रमागत चमकीली फ्रिंजों के बीच की दूरी, फ्रिंजों के बीच की दूरी हमें क्या देगी, काली फ्रिंज की चौड़ाई। किसके बराबर है ये, काली फ्रिंज की चौड़ाई के बराबर। निकालेंगे कैसे, कोई से भी दो को माइनस कर दो, किसी भी दो को। जैसे मान लो मैं फर्स्ट और जीरो को माइनस कर देता हूं तो मुझे क्या मिलेगा, इसको बीटा से लिखते हैं बेटा, मतलब मिलेगा lambda D by D minus zero, यानी कुल मिला के क्या मिला, लैम्डा डी बाय डी। यानी एक काली फ्रिंज की चौड़ाई बच्चों कितनी आई, लैम्डा डी बाय डी। इसी तरीके से अगर मैं एक चमकीली फ्रिंज की चौड़ाई को निकालना चाहता हूं तो मैं दो काली फ्रिंजों के बीच की दूरी को माइनस कर दूंगा। तो अपन यहां पे लिखते हैं दो क्रमागत काली फ्रिंज की दूरी हमें क्या देगी, चमकीली फ्रिंज की चौड़ाई। ठीक है, तो दो क्रमागत काली फ्रिंज की दूरी हमें क्या देगी, चमकीली फ्रिंज की चौड़ाई देगी। ठीक है बच्चों, तो देखो माइनस करते हैं अपन इन दोनों को, क्या मिलता है हमें, three lambda D by two D minus lambda D by two D, ये बीटा देगा हमें, क्या देगा, लैम्डा डी बाय डी। यानी हमें समझ आया, चाहे मैं काली फ्रिंज की चौड़ाई निकालूं चाहे चमकीली फ्रिंज की चौड़ाई निकालूं, दोनों तो सेम आ रही है। यानी हमें फ्रिंज विड्थ कितनी मिली, हमें फ्रिंज की चौड़ाई कितनी मिली बच्चों, हमें फ्रिंज की चौड़ाई मिली, फ्रिंज विड्थ मिली लैम्डा डी बाय डी। ये हमारे पास एक एक्सप्रेशन आ गया है। ठीक है बच्चों, फाइनली हमें क्या करना है, हमने सब चीज निकाली, हमने फ्रिंज विड्थ निकाल ली है, हमने काली और हमारी चमकीली फ्रिंजों की स्थिति भी निकाल ली, बस हमें उसके लिए ग्राफ प्लॉट करना है। तो ग्राफ प्लॉट करते हैं बच्चों काली और चमकीली फ्रिंजों के बीच का। तो यहां पर हम दूरी लेने वाले हैं। अच्छा बच्चों एक चीज अच्छे से सुन लीजिए, ये जो मैंने फॉर्मूला ड्राइव कर रहा है ना, ये जो मैंने लिखा है बच्चों, इसके आगे प्लस माइनस भी आपको लगाना है। अब ये प्लस माइनस क्या बता रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ। प्लस माइनस अब यहाँ पे भी लगाएंगे, यहाँ पे भी लगाएंगे, यहाँ पे भी लगाएंगे, है ना, इस तरीके से। अब ऐसे ये क्या बता रहा है भाई, जब आप इस फ्रिंज पैटर्न की तरफ आते हैं तो इसको अगर आप मीन मतलब बीच का बिंदु मान लें, मूल बिंदु मान लें, तो इसके ऊपर वाली मान लो धनात्मक, नीचे वाली ऋणात्मक। जैसी फ्रिंज ऊपर बनेगी वैसी फ्रिंज नीचे ही बनेगी, इसलिए आपको एग्जाम में ध्यान रखना है, यहाँ पे आपको प्लस माइनस लगाना है, ठीक है। कहाँ गया हमारा, हाँ, यहाँ पे प्लस माइनस लगाएंगे और हमारे निम्निष्ठ में भी प्लस माइनस लगाएंगे, ठीक है। इस चीज का ध्यान रखेंगे बस एग्जाम में, और कुछ नहीं। फ्रिंज विड्थ में प्लस माइनस लगाना वो तो चौड़ाई है, ठीक है। तो देखो अगर मैं बात करूँ, ये जीरो हो गया बच्चों, ये हो गया हमारे पास लैम्डा डी बाय डी, ये हो गया two lambda D by D, ये हो गया three lambda D by D, ऐसे बच्चों इधर हो गया हमारे पास माइनस का lambda D by D, minus का two lambda D by D, ये हो गया माइनस का three lambda D by D. बच्चों ये तो उच्चिष्ट हुए, निम्निष्ठ इनके बीच के, lambda D by two D, फिर three lambda D by two D और ये five lambda D by two D. ऐसे बस ये नेगेटिव में आ जाएंगे। ये अगर हमारे पास माइनस का lambda D by two D, minus का three lambda D by two D और ये माइनस का five lambda D by two D, ठीक है। तो अगर मैं ग्राफ प्लॉट करूं तो देखिएगा कैसे बनेगा। यहाँ पे देखिए निम्निष्ठ है, यहाँ पे उच्चिष्ट है, तो हमारा ग्राफ कुछ इस तरीके से बनेगा। ये तो हमारा पहला बन गया बच्चों, यहाँ पे निम्निष्ठ बन गए, फिर उच्चिष्ट बनेंगे सेम इंटेंसिटी के, तो हमारा सेम बन गया, ये उच्चिष्ट आ गया, फिर वापस निम्निष्ठ, फिर उच्चिष्ट। बच्चों सेम इंटेंसिटी रखनी है सबका, मतलब सबका लेंथ सेम होना चाहिए, ये वाला ऊपर वाला, ठीक है। तो सबका जो थोड़ा ऊपर नीचे बन गया है, तो इन सबकी जो इंटेंसिटी होगी वो क्या रहेगी बच्चों, सेम रहेगी, ठीक है। सबकी इंटेंसिटी अपने को सेम रखनी है। तो हमने बना दिए ये सारे क्या हमारे, ठीक है, सब हमारे पास क्या है, निम्निष्ठ, और बचे हुए क्या हो गए हमारे पास उच्चिष्ट। I hope मेरी बात आप लोगों को समझ आ गई होगी। तो बच्चों हमारे वाई डी एस यानी यंग्स वाई डी एस यानी यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में इतना ही है। जो भी था मैंने सब कुछ सारी चीजें बता दी हैं। अब नेक्स्ट क्लास में अपन इसके ऊपर कुछ न्यूमेरिकल्स पहले अटेम्प्ट करेंगे, कुछ थ्योरी के क्वेश्चंस भी हैं वो भी अटेम्प्ट करेंगे, फिर आगे आगे के टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। तो बच्चों इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बच्चों एक और चीज, क्लास ट्वेल्थ का बैच हमने ऑलरेडी अनाउंस कर दिया है।
पेड बैच में आप एनरोल कर सकते हो बहुत ही नॉमिनल से चार्जेस में। तो उसके लिए आपको हमारे जो नीचे कॉन्टैक्ट नंबर फ्लैश हो रहे हैं उस पर कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा, जिसमें आपको हैंड रिटन नोट्स मैं जो बोर्ड पर पढ़ा रहा हूँ वो भी मिलेगा। साथ के साथ आपको डाउट सॉल्विंग ग्रुप में जोड़ा जाएगा जो हमने व्हाट्सएप से टेलीग्राम पे शिफ्ट कर दिया है। इसके अलावा प्यारे बच्चों, आप लोगों को एन सी ई आर टी के सारे क्वेश्चन बैक के और हमारे जितने भी N D A, air force, J E E, NEET के क्वेश्चन है वो भी हम आपको कराने का पूरा पूरा प्रयत्न करेंगे। ठीक है बच्चों, तो इस क्लास के लिए इतना ही। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। Thank you to all of you, thank you for watching this video, bye bye.